Hello friends, welcome to upsc wallah foundation. सभी फ्रेंड्स का, सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की क्लास में हम बात करने वाले rural and urban administration की, ग्रामीण और नगरों का प्रशासन। अब तक हमने समझा कि जो आपका पंचायत था, सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी फोर अमेंडमेंट, ये सारी चीजें क्या है, कौन कौन से प्रोविजन जो है वह आपके सेवेंटी थर्ड एंड सेवेंटी फोर से ऐड होते हैं। तो आज यहाँ पर हम देखेंगे कि इसका इम्प्लीमेंटेशन जो है वह आखिर कैसे होता है। I hope ये फाउंडेशन की क्लासेस उन स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने बेसिक से अपनी शुरुआत की है काफी यूजफुल, बेनिफिशियल होंगी। बाकी आप सभी के कमेंट्स आ, सभी टीचर्स देखते हैं, पर्सनली देखते हैं बच्चों। आ, जो टीम है यूपीएससी वाला की, वो टीम भी आपके जो कमेंट्स है वह देखती है और जो ऐसे कमेंट्स हैं उन्हें हम कंसिडर भी करते हैं, जेन्युइन कमेंट्स को। सो कमेंट्स करते रहिए, ये, ये ना सोचें कि टीचर्स जो है वह आपके कमेंट्स नहीं देख रहे या फिर आपकी बात हम तक नहीं पहुंच रही, ऐसा नहीं है। सो, आज हम बात करेंगे rural urban administration में, देखेंगे कि rural administration में एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट जो अधिकारी, जो पर्सन होगा, रेवेन्यू ऑफिसर में हम देखेंगे कि एक Patwari होगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट हम देखेंगे कि बेसिकली जो Svamitva Yojana है यह क्या है। Svamitva Yojana ये करंट अफेयर का एक पार्ट होगा, ठीक है, करंट अफेयर का होगा। लेकिन चूंकि हम Patwari की बात करेंगे, जो Patwari है वह लैंड रिकॉर्ड मेंटेनेंस का काम करेगा और Svamitva Yojana इसी से संबंधित है, तो इस पर भी हम चर्चा कर लेंगे। तो बेसिकली करंट अफेयर थोड़ा सा हमें एडवांस भी पढ़ना है ना, केवल एनसीईआरटी नहीं पढ़नी है। एनसीईआरटी में वो पोर्शन उसको हमें अपग्रेड करते हुए पढ़ना है जो कि upsc पूछता है, ठीक है। Hindu Succession Amendment Act 2005, हिंदू उत्तराधिकार जो संशोधन अधिनियम था उसको पढ़ेंगे। Ease of Living, ये भी आपका करंट अफेयर और ये आपका संबंधित है शहरी प्रशासन से, ठीक है। तो इस पर भी हम बात करेंगे कि ये जो इंडेक्स है वह क्या है, ये आपके एनसीईआरटी में नहीं है, ये सारी चीजें हम एक्स्ट्रा पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो देखो हमने डाइवर्सिटी को समझ लिया है ना, डिस्क्रिमिनेशन को समझ लिया कि जब डाइवर्सिटी के आधार पर किस तरीके से हम दूसरे से अनइक्वल जो बिहेवियर है वह करते हैं, हमने इसे जाना। व्हाट इज गवर्नमेंट समझा, की एलिमेंट्स क्या है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स के, इसको भी हमने समझ लिया, ठीक है। देन नेक्स्ट देखो Local Government and Administration में हमने शुरुआत कर दी थी कि Local Government की जब हम बात करेंगे, फादर ऑफ लोकल गवर्नेंस कौन था आखिर इंडिया में, तो यहाँ पर हम बात करते हैं किसकी, कमेंट करके बताओ, लास्ट बात कर चुके हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि पंचायती राज जो है वह कैसे इसको एक कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिलता है, ठीक है। फिर आज हम बात करेंगे रूरल एंड अर्बन की कि कैसे, ज्यादा नहीं पढ़ना, बहुत छोटा छोटा सा इसमें बस कुछ एक दो जो ऑफिसर्स हो उसके बारे में पढ़ना है हमें। जैसे कि हम rural में बात करेंगे Patwari की, ठीक है, उसको कानून को भी कहा जाता है, लैंड रिकॉर्ड रखेगा, बस यही सारी चीजें, ज्यादा नहीं पढ़ना हमें इसमें, ठीक है। इसके अलावा हम अर्बन की बात करेंगे तो हम देखेंगे सिटीज को कैसे वार्ड में डिवाइड किया जाता है, कैसे वहां से वार्ड काउंसलर होते हैं, उनकी कमेटीज होती हैं, वो नियम बनाएंगे, रूल्स बनाएंगे, आ, कैसे है ना, कैसे मतलब जो भी लोकल इश्यूज होंगे उसके लिए एक पूरा फ्रेमवर्क तैयार करेंगे, उसके इम्प्लीमेंटेशन का काम जो कमिश्नर है उसका होगा। तो यहाँ पर ये हम अर्बन में समझ लेंगे। इसके अलावा थोड़ा सा अपग्रेड करते हुए प्लस हम इसको थोड़ा सा स्टैंडर्ड भी जो है वह करेंगे, ठीक है। स्टैंडर्ड दैट मीन्स UPSC के अकॉर्डिंगली, जैसे कि इसमें जो भी करंट अफेयर के इंडेक्स है, जो चीजें है उसको समझेंगे। अब देखो लाइवलीहुड जो है रूरल एंड अर्बन, इसमें सारी लिखी हुई है बच्चों कहानियां, ठीक है। इसमें जो कथा कहानी लिखी हुई है ये हमारे किसी काम की है नहीं। तो हाँ, हम समझते हैं कि गांव में जो है वह कृषि होगी, आगे हम इसको विस्तार से पढ़ेंगे अपकमिंग जो आपकी बाकी क्लासेस होंगी उसमें, ठीक है। अर्बन जो है शहरों में क्या होगा ज्यादातर, तो ये वाली चीजें हैं, ये लाइवलीहुड, इसको चैप्टर को हम नहीं देखेंगे, हम फिलहाल यहाँ पर करके class 6 को स्टॉप करेंगे, देन क्लास 7 इक्वालिटी से हम शुरू करेंगे, ठीक है। चलिए, तो आपका चैप्टर है local government rural and urban administration. Last देखो हमारी बात हुई कि किस तरीके से जो लोकल अफेयर्स होते हैं, लोकल अफेयर्स जो हैं ये कैसे हो गए, लोकल बॉडीज जो है जो कि इलेक्टेड है लोगों के द्वारा, जो लोकल बॉडीज है, ठीक है, और ये लोकल बॉडीज बॉडीज जो है वो इलेक्टेड होगी लोगों के द्वारा, इसको चुना जाएगा, ठीक है। तो ये जो है वह इश्यूज को सॉल्व करेगी। अब देखो यही जो बातें हैं, ये जो लोकल इश्यूज है, लोकल अफेयर्स हैं, ठीक है, हम इनकी बात करेंगे किसमें, rural areas में भी, ग्रामीण में भी और शहरी प्रशासन में भी, ठीक है। तो सबसे पहले हम अफेयर्स में ग्रामीण की बात करते हैं, rural areas की हम बात करते हैं यहाँ पर, ठीक है। देखो हम यहाँ पर rural administration को देखते हैं। सबसे फर्स्ट देखो कि ग्रामीण क्षेत्रों का जो प्रशासन है उसे चलाने के लिए बेसिकली हमें दो लोगों की जरूरत होती है, है, ठीक है। तो हम ग्रामीण क्षेत्र में देखेंगे कि या तो जो इश्यूज हो रहे हैं वह पुलिस संभाल रही है, ठीक है, या तो जो इश्यूज हो रहे हैं वह पुलिस संभाल रही है, तो यहाँ पर पुलिस स्टेशन होंगे। पुलिस स्टेशन के अलावा जो एक और इशू होगा कि किस तरीके से रेवेन्यू और लैंड रिकॉर्ड्स मेंटेनेंस ये सारे काम किए जाएंगे, तो यहाँ पर क्या होगा बच्चों, Patwari होगा, ठीक है। इसे समझेंगे तो बस दो बातें हमें इसमें समझनी है। तो सबसे फर्स्ट देखो पुलिस का मेन काम क्या होगा। अगर हम पुलिस की बात करें तो पुलिस का मेन काम क्या होता है, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना। पुलिस का मेन काम क्या होगा, जो लॉ एंड ऑर्डर है इसको मेंटेन करना। मान लीजिए कहीं पर कोई अपराध हुआ है, ठीक है, उसके लिए कैसे कार्रवाई करना, कैसे एफआईआर करना, लोगों की सुनवाई और सारी चीजों को दर्ज करना, ये काम होगा। उसको कोर्ट में लेकर जाना, तो पूरा ये जो पुलिस सिस्टम है ये इस तरह का काम करेगा गांव में, ठीक है। तो जो भी बेसिकली डिस्प्यूट्स होंगे उन डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व कराने का काम किसका होगा, शांति व्यवस्था बनी रहे इसके लिए कौन करेगा काम, पुलिस व्यवस्था है। तो यहाँ पर ये जो पुलिस सिस्टम है ये डिस्प्यूट्स को सॉल्व करेगा, चाहे किसी तरह की, अगर हम थेफ्ट की बात कर, कर लें, इंजरी की बात कर लें।
चाहे एक ग्रुप में या फिर लोगों में या फिर ग्रुप में आ, काफी सारे ग्रुप्स में के बीच में फाइट हो रही हो किसी तरह से, तो यहाँ पर पुलिस स्टेशन जो है वह काम करेगा, ठीक है। तो हम देखेंगे कि पुलिस व्यवस्था में जो एक तरीके से डिस्ट्रिक्ट जो आपका डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, उसमें टॉप पर जो होगा वह कौन होगा, पुलिस अधिकारी, वह एसपी होता है, सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस, है ना। तो ये बेसिकली सब पर कंट्रोल करने का काम करेगा, एसपी होगा। हम देखेंगे बच्चों कि उसके बाद जो एक पुलिस स्टेशन की अगर हम बात करें, है ना, कि एक लोकल पुलिस स्टेशन में कौन होगा, एसएचओ होगा। लोकल पुलिस स्टेशन की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर कौन होगा, लोकल पुलिस स्टेशन में एक एसएचओ होगा। तो इस तरीके से जो अलग अलग पुलिस अधिकारी हैं वह अपना कार्य करते हैं, स्टेशन हाउस ऑफिसर एसएचओ, ठीक है, सब इंस्पेक्टर होगा rural एरिया में, एक इंचार्ज के लिए एक एसआई होगा। तो यहाँ पर ये जो अधिकारी हैं ये अपना कार्य करेंगे, ठीक है। तो ये एक पुलिस व्यवस्था, इससे ज्यादा नहीं समझाया, बस यही बातें हमें जाननी है, इससे ज्यादा नहीं जानना। अब हम देखो, हम Patwari के बारे में थोड़ी सी चर्चा करेंगे कि बच्चों बेसिकली एक जरूरत हो, होती है, अगर हम Patwari को देखें, जरूरत क्या होती है कि सबसे ज्यादा जो गांव में विवाद होते हैं वह होते हैं जमीन से संबंधित, है ना, जमीन से संबंधित विवाद होते हैं और ऐसे में लैंड रिकॉर्ड्स रखना एक बहुत ही ऐसी प्राइमरी ड्यूटी हो जाती है गवर्नमेंट की। तो ऐसे में एक अधिकारी जो बहुत महत्वपूर्ण होता है ग्रामीण स्तर पर, वह Patwari होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो लैंड रिकॉर्ड रखेगा, ठीक है, इसका काम होगा कि कैसे जो लैंड है उसको मेजर मेजर करना है, ठीक है, तो बेसिकली मेजरिंग करना इसका काम होगा, ठीक है। और ये जो Patwari है वह किसके सुपरविजन में काम करेगा, किसके सुपरविजन में काम करेगा, तो आपने तहसीलदार सुना होगा, तहसीलदार सुना होगा ना, तो तहसीलदार के सुपरविजन में काम करेगा Patwari, ठीक है। तो तहसीलदार बेसिकली हम देखेंगे कि ये जो है ये Patwari से ऊंची अधिकारी, ऊंचा अधिकारी होगा, रेवेन्यू ऑफिसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम देखो कि चाहे हम लैंड रिकॉर्ड्स की बात कर ले, मेजरिंग की बात कर ले, अपडेट की बात कर ले, ठीक है, तो जो अपडेट है, इवन फसल कितनी हुई है, इवन फसल कितनी हुई है, इसकी सूचना भी Patwari के द्वारा ही दी जाती है। तो चाहे अपडेशन हो, चाहे मेजरिंग हो, मेंटेन करना हो, तो यहाँ पर ये रिस्पॉन्सिबल होता है ग्रुप ऑफ विलेजेस के लिए या फिर एक विलेज के लिए। तो एक जो Patwari है वह जरूरी नहीं है कि केवल एक ही गांव का होगा, एक गांव या फिर ग्रुप ऑफ विलेज के लिए भी इसको अपॉइंट किया जा सकता है, ठीक है। क्लियर है इतना? अब देखो डिस्ट्रिक्ट पर हम देखते हैं कुछ और बातें, वैसे तो इतना ही है, एनसीईआरटी में बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं है। जब class 6 का है तो बच्चों को क्या सिखाया जाएगा, सिर्फ इतना ही। हाँ, लेकिन हम उसको upsc के अकॉर्डिंगली पढ़ेंगे। तो हम देखते हैं बच्चों कि जब हम डिस्ट्रिक्ट लेवल पर बात करेंगे, ठीक है, तो देखो इंडिया को।
भारत को प्रशासन के लिए, है ना, स्टेट में बांटा गया है। फिर स्टेट को भी सब डिवाइड किया गया है, स्टेट को भी डिस्ट्रिक्ट्स में सब डिवाइड किया गया है। फिर डिस्ट्रिक्ट को भी हम देखेंगे कि कैसे इसको सब डिवाइड किया गया है, किसमें, तहसील, तहसील या फिर तालुका, ठीक है। तो यहाँ पर अलग-अलग तरह के अधिकारी होंगे जो कि अपना कार्य करेंगे। तो बेसिकली ये एडमिनिस्ट्रेशन जो है वह ठीक से चलता रहे, इसके लिए ये जो सब डिवीजन है वह किया जाता है, ठीक है। चलो, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजन थे। चलो अब हम देखते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। फॉर एग्जाम्पल, जैसे हम Patwari के बारे में बात करें तो जो Patwari होता है उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा, उसको कहा जाता है known by different name in different states. जैसे कि कहीं इसे कह दिया कानूनगो, ठीक है, कहीं इसे कह दिया विलेज ऑफिसर। तो यहाँ पर इस तरह से, और याद रखना कि ये जो सिस्टम है वह सबसे पहले शेरशाह सूरी के समय से शुरू किया गया था। शेरशाह सूरी की जो व्यवस्था थी, ठीक है, भूमि को नापने की, अकबर के, अक, अकबर के द्वारा भी जो व्यवस्था अपनाई गई थी ना, लैंड रिकॉर्ड्स और सारी चीजों की, वो शेरशाह सूरी की पद्धति पर भी आधारित थी। और ये बात upsc के द्वारा भी पूछी गई थी, ठीक है, कि क्या अकबर ने अपने यहाँ जो रेवेन्यू सिस्टम और सारी चीजों को अपनाया था, क्या वह शेरशाह सूरी से प्रभावित थे? डेफिनेटली थे। तो यहाँ पर हमने देखा कि इसे कई नामों से जाना जाता है, ठीक है, और लेखपाल भी इसको कहा जाएगा, कानूनगो भी इसमें कहा जाएगा। और अगर हम रेवेन्यू की बात कर ले कि जो रेवेन्यू कलेक्ट किया जाता है, तो डायरेक्ट फिर तहसीलदार, अगर रेवेन्यू ऑफिसर है तहसील के स्तर पर, तो वो थोड़ी ना डायरेक्ट जाके कर रहा है, तो ये जो Patwari और बाकी सब है ये करेंगे, मतलब ये फ्रंट पहली पंक्ति में खड़े हुए रेवेन्यू कलेक्शन के लिए, ठीक है। सो यहाँ पर राजस्व वसूली तंत्र में अगर हम Patwari की बात करें सबसे पहले आएगा, ठीक है, सबसे पहले आएगा, फिर मतलब जमीनी स्तर से सबसे पहले आएगा। साथ ही आपको याद रखना कि शेरशाह सूरी के द्वारा ये जो व्यवस्था है वह शुरू की गई है। और अगर हम ये देखें कि एक जो Patwari है उसके क्षेत्र में, उसके अधिकार क्षेत्र में कितना जो एरिया है वह आएगा, क्या केवल एक गांव या फिर एक से ज्यादा गांव, तो याद रखना कि each Patwari is responsible for a group of village and maintain the update the record of the village. तो बेसिकली गांव के जो भी रिकॉर्ड्स होते हैं उसको अपडेट करना है ना, विलेज के जो भी रिकॉर्ड्स उसको अपडेट करना, ये मेन काम होगा। साथ ही अगर हम ये देखें कि एग्रीकल्चर जो फील्ड है ना, अगर हम कृषि क्षेत्र की बात करें तो ये कृषि क्षेत्र को भी नापना, कृषि क्षेत्र के बारे में सारी जानकारी रखना, कितनी फसल किस एरिया में हुई इसकी जानकारी रखना। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि हम देखते हैं किसी एक जगह को अगर गवर्नमेंट के द्वारा ड्राई या सूखाग्रस्त घोषित कर दिया तो उसको जो कंपनसेशन मिलेगा उस कंपनसेशन के, आ, का जो मेजर है वह भी शुरुआती लेवल पर किसके द्वारा एग्जामिन किया जाएगा, इसी, इसी के द्वारा, है ना। तो यहाँ पर ये सारी बातें आपको याद रखनी है। चलो एक क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है।
Consider the following statement with respect to patwari. Measuring land and keeping land record is main work of the patwari. मुख्य काम इसका भूमि नापना और भूमि अभिलेख रखना है। सेकंड स्टेटमेंट है each patwari is responsible for a group of village, है ना। प्रत्येक गांव का, प्रत्येक जो Patwari है वह गांव के एक समूह के लिए जिम्मेदार होता है। प्रत्येक जो Patwari है वह एक गांव के समूह के लिए जिम्मेदार होता है। तो इसमें आपको बता रहा है कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो है वह कौन सा है, तो ये मैं आपके लिए छोड़ दूं, मैं आप बता चुकी हूं आपको, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखो। Farmer have the right to get information about their land records and this information is available for free. अच्छा ये बात नहीं बताई मैंने आपको, इसे बता देती हूँ। ये बताओ कि अगर जैसे मान लीजिए किसी भी किसान को, ठीक है, जो भी फार्मर है, मान लीजिए इसको बैंक से लोन लेना है, ठीक है, इसको क्या करना है, बैंक से लोन लेना है, या फिर इसके अलावा अपनी प्रॉपर्टी को इसे क्या करना है, मार्केट में बेच देना है, ठीक है। अगर ये चाहता है कि ये किसी को भी सेल कर दे, किसी और को बेच दे, तब इसको अपने डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होगी नहीं होगी? होगी ना डॉक्यूमेंट्स की जरूरत। तो यहाँ पर बच्चों जब ये डॉक्यूमेंट्स लेने जाएगा आगे, तो आपको क्या लगता है कि इसके लिए ये फ्री होगा या फिर इसके लिए कोई कोई जो फीस है वह होनी चाहिए? डेफिनेटली, है ना। तो इसके लिए जो कुछ शुल्क है, हाँ भले ये नॉमिनल सा हो, भले ये नॉमिनल सा हो, बट इवन कुछ जो चार्जेस है वह लगाए जा सकते हैं। सो ये जो इंफॉर्मेशन है वह फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल नहीं है, ठीक है। फर्स्ट सही है कि किसान को अपने भूमि रिकॉर्ड के बारे में जानकारी प्राप्त करने का अधिकार है, तो यहाँ पर आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना था, तो answer is option number A, ठीक है। अब देखो, अब यहीं से जुड़ जाती है Svamitva Yojana, है ना, यहीं से जुड़ जाती है Svamitva Yojana। सो फुल फॉर्म क्या है Svamitva Yojana का? Survey of villages and mapping with improvise technology of villages area. तो सबसे बड़ी जो एक समस्या होती है गांव की, कि किसी के पास अगर उसकी जो जमीन भी है तो उसके पास प्रॉपर रिकॉर्ड नहीं होता, है ना, प्रॉपर उसके पास सर्टिफिकेट नहीं है, उसका मालिकाना हक नहीं है। तब ऐसे में सबसे बड़ा जो एक विवाद होता है गांव में वह जमीन का है। अब इसी विवाद को सुलझाने के लिए क्या किया गया है, गवर्नमेंट के द्वारा लाई गई Svamitva Yojana। इसमें क्या किया जाएगा, आपने ड्रोन देखे होंगे, आजकल तो शादियों में बहुत ज्यादा इस्तेमाल हो रहे हैं फोटो वोटो खींचने के लिए, वीडियोस रिकॉर्ड के लिए। तो बेसिकली बच्चों क्या किया जाएगा, एक इस तरीके से जो ड्रोन सर्वे है वह कराया जाएगा, है ना। ड्रोन सर्वे के द्वारा उसकी पूरी मैपिंग की जाएगी और उसका रिकॉर्ड रखा जाएगा और उसका जो सर्टिफिकेट है वो सर्टिफिकेट दिया जाएगा उस आ, आ, किसान को जिसकी की वह जगह है, उस ओनर को। तो बेसिकली जमीन जो गांव की जो एक विवाद विवादास्पद जो सबसे बड़ा मुद्दा है इसको सॉल्व करने का प्रयास है Svamitva Yojana. और याद रखना कि अभी तक अगर हम बात करें तो लगभग ड्रोन सर्वे दो लाख के आसपास गांव का कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। और लगभग अगर हम ये कहें कि कितने लोगों को जो मैप है वह हैंडओवर हो चुके हैं तो लगभग 1.49 है ना, हम हम समझ सकते हैं 1.5 लाख। तो यहाँ पर 2 लाख सर्वे हो चुके हैं और लगभग 1.5 लाख ऐसे लोग हैं जिसको कि वो जो मैप है वो सर्टिफिकेट दे दिया गया है कि ये जो जमीन है वह आपकी है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको सुलझाने का प्रयास है और ये लॉन्च किया गया था नेशनल पंचायती राज डे पर, कब? 24 अप्रैल 2020, ठीक है, 2020, 24 अप्रैल पंचायती राज दिवस होता है ना। तो आपको ये जरूर देखना है, जैसे अगर हम 2023 की बात करें तो 2023 में जो पंचायती दिवस बनाया गया, क्या इस पर कोई न्यू स्कीम लाई गई है ना? तो यहां से क्वेश्चन आ सकता है। तो Svamitva Yojana बेसिकली क्या है, आपको याद रखना है कि मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज जो है इसको आ, आ, कार्यान्वयन करवाने के लिए जिम्मेदार है और मेन काम इसके अंतर्गत यही होगा कि जो भी ऑफिसर्स है वह ड्रोन से एक मैपिंग करके और जो उसका ऑनर सर्टिफिकेट प्रदान कर दे। चलो एक next question, any farmer who has a piece of land should keep it record for the following reason. अगर वह चाहे, if he wishes to sell his land, other party will demand for the record. अगर वह बेचना चाहता है अपनी जमीन तब उसको रिकॉर्ड की जरूरत होगी। If he wish to take some loan and bank, है ना, अगर वह बैंक से सब कोई लोन लेना चाहे तब बैंक जो है वह डिमांड करता है रिकॉर्ड की। To avail the benefit give the government on the ground of agriculture, he will be asked to show his record. तो अगर मान लीजिए गवर्नमेंट के द्वारा ये कहा जा रहा है कि आपको कृषि से संबंधित, एग्रीकल्चर से संबंधित किसी आ, आ, जो योजना है उसका बेनिफिट आपको मान लीजिए लेना है, तब उस बेनिफिट के लिए आपको फिर से रिकॉर्ड दिखाना होगा। तो क्या ऐसा कौन सा रीजन है जो कि इसमें करेक्ट है कि जो फार्मर है उसको चाहिए होता है रिकॉर्ड, है ना। सो ये इसमें सभी आंसर्स जो है, सभी स्टेटमेंट इसमें सही है, ठीक है। तो चाहे उसे सेल करना हो, चाहे उसे लोन लेना हो, चाहे गवर्नमेंट की स्कीम्स का बेनिफिट लेना हो, इन सभी के लिए उसके पास उस जमीन का एक मालिकाना हक और उसका प्रमाण पत्र होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमने चर्चा की किसकी, छोटी सी चर्चा थी आपकी कि भाई पुलिस जो है वह क्या काम कर रही है, लॉ एंड ऑर्डर को इंप्लीमेंट कराने का काम कर रही है, ठीक है। पुलिस क्या कर रही है, लॉ एंड ऑर्डर को इंप्लीमेंट कराने का काम कर रही है। तो ये पूरी पुलिस व्यवस्था चल रही है। दूसरी व्यवस्था, दूसरी जो परेशानी होती है वह जमीन की होती है, तो इसके लिए Patwari काम कर रहा है, किसके सुपरविजन में, तहसीलदार के सुपरविजन में। तहसीलदार किसके सुपरविजन में है, तहसीलदार को कौन देखेगा, तो जो वहां पे डीएम होगा, ठीक है। चलिए जो कलेक्टर होगा वो देखेगा। तो इस तरीके से पूरी एक चेन बनी रहती है, गांव में व्यवस्थाएं चलती रहती है। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे Hindu Succession Amendment Act, ठीक है। देखो बच्चों, अगर हम 1956 में एक्ट आया था हिंदू सक्सेशन का, मतलब हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम था, और इसके अंतर्गत जो फैमिली की जो प्रॉपर्टी है, है ना, जो पिता की संपत्ति है, उसमें जो हक है, जो विरासत है, विरासत के रूप में एक तरह से जो हक था वह केवल और केवल किसको था, बेटे को था, है ना। तो ये 1956 का था। लेकिन 2005 में जो अमेंडमेंट किया गया था, 2005 में जो संशोधन किया गया था, उसमें एक तरह से एक बराबरी दी गई थी। Article 14 right to equality, article 14 क्या कहता है, राइट टू इक्वालिटी की बात करता है, जिसमें जेंडर बेस्ड के आधार पर, लिंग के आधार पर आप डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते। अब लेकिन सरकार के द्वारा भी जो एक्ट बनाया गया था, जब ये समझ में आता है कि ये जो एक्ट है वो एक तरह से डिस्क्रिमिनेशन कर रहा है, भेदभाव कर रहा है, और यहाँ पर बेटियों को और जो पत्नी है उसको अधिकार नहीं था संपत्ति में, तब ऐसे में 2005 का जो एक्ट आता है, जो अमेंडमेंट एक्ट आता है, उसके द्वारा ये डिस्क्रिमिनेटरी जो प्रोविजन था उसको हटाया गया और यहाँ पर बेटियों को जो बराबर का अधिकार है वह दिया जाता है। हाँ, ये सरकार दे दे और आप दे दे, समाज दे दे, दोनों चीजें बहुत अलग है, है ना। बहुत सारे ऐसे लॉ होते हैं जो कि गवर्नमेंट के द्वारा तो बना दिए जाते हैं, बहुत सारे ऐसे लॉ होते हैं, है ना, गवर्नमेंट ने इस लॉ को बना दिया। फॉर एग्जाम्पल हम दहेज की बात करें, डाउरी सिस्टम की बात करें, तो कब इसको समाप्त कर दिया गया था? आप अगर 1980 और 90s की मूवीज देखेंगे तो ज्यादातर उनका जो एक सब्जेक्ट रहता है वह दहेज रहता है, ठीक है, और इसके आधार पर आपको जो क्राइम्स है वह दिखाए जाते हैं। तो बेसिकली फिल्म्स जो है, अब वह क्या क्या है, फिल्म्स एक तरह से जो समाज से ही प्रेरित हो रहा है, जो भी प्रोड्यूसर है, डायरेक्टर, जो भी राइटर है, लिख रहा है उसको, तो सोसाइटी में जिस वक्त जैसी चीजें हो रही होती है वो हमें फिल्म्स दिखाती है। जैसे आप आ, आज की अगर मूवीज देखें तो आपको अभी एक तरीके से जो एक उपभोक्तावादी संस्कृति है, है ना, आपको बहुत सारी चीजें ऐसी दिख जाएंगी जो आपको 80-90 की मूवी में नहीं दिखती। तो यहाँ पर क्या है कि एक तरह से सोसाइटी में क्या हो रहा है वही सारी चीजें तो आपको, चाहे आप कोई लिटरेचर पढ़े, चाहे आप कोई साहित्य पढ़े उस समय का, तो आपको उस समय की जानकारी तो हो जाती है। जैसे आप भक्ति काल पढ़ोगे, रीति काल पढ़ोगे, आपको उस समय की जानकारी होगी, है ना, कैसे राजा होते थे, दरबार लगते थे और बाकी सारी चीजें। तो यहाँ पर गवर्नमेंट जो है 1980-90 में आप देखेंगे कि इस समय में दहेज को एक तरीके से एक प्रोहिबिटेड कर दिया गया था, प्रतिबंध, और एक अपराध भी, एक ऑफेंस भी करार दिया गया था। आज भी आप देखेंगे कि किसी पर दहेज प्रथा और ये जो एक्ट लगा दिए जाते हैं, है ना, तो यहाँ निकलना मुश्किल हो जाता है। लेकिन गवर्नमेंट इस चीज को लेकर आए, लॉ लेकर आए और सोसाइटी इस चीज को माने। आज भी आपको पता है कि गिफ्ट्स के नाम से जो दहेज है वह चल रहा है, ठीक है। अब देखो इसको कैसे कनेक्ट करें हम इससे, कि आप देखेंगे बच्चों कि अभी कितनों के घर में ऐसा होता होगा कि प्रॉपर्टी में, अगर मान लीजिए प्रॉपर्टी आपके चार बच्चे हैं, ठीक है, आपके नहीं मतलब आप तो बहुत छोटे होंगे अगर वीडियोस देख रहे हैं, आप देखेंगे कि आपके अगर पेरेंट्स, आप चार भाई बहन है और ऐसे में आपकी मान लीजिए दो सिस्टर हैं और दो ब्रदर हैं, तो आपकी जो संपत्ति है वह भाइयों में ही बटेगी, बेटियों को नहीं मिलेगा इसमें। बहुत कम फैमिलीज देती है, और अगर दे भी देती है तो वो एक विवादित मुद्दा हो जाता है कि लड़की जो है उस हिस्से को रख नहीं पाती। तो ये इम्प्लीमेंट, ये, ये एक सोसाइटी सोशल जस्टिस का भी एक बड़ा मुद्दा है। आप देखेंगे कि जब आप सोसाइटी और सोशल जस्टिस पढ़ेंगे तो इसमें वुमेन एम्पावरमेंट और ये सारे जो मुद्दे वो सारे आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो Hindu Succession Amendment Act 2005 क्या कहता है कि यहाँ पर farmer who own land are mostly man while women work in the field but not own agriculture land, ठीक है। हमें समझ आता है कि जिन किसानों के पास भूमि है, संपत्ति के रूप में जमीन है, है ना, ज्यादातर वह किसान है। क्या महिलाओं के पास एग्रीकल्चर लैंड नहीं है? क्या महिलाओं, वुमेन्स जो है वो भी किसान है, है ना, वो भी फील्ड पर काम कर रही है, लेकिन उनके पास अपनी संपत्ति नहीं है। ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? क्योंकि उन्हें उसमें अधिकार दिया ही नहीं गया। It's, uh, in, uh, some states, Hindu women did not get a share in the family's agricultural land. After the death of the father, his property was divided equally only among his sons. कि अगर हम देखते हैं कि आफ्टर जो, uh, फादर की डेथ हो जाने के बाद जो प्रॉपर्टी है वह इक्वली डिवाइड तो हो रही है, लेकिन सभी बच्चों के बीच में नहीं, केवल जो उसके बेटे हैं उसके बीच में डिवाइड हो रही है। इवन, इवन जो उसकी वाइफ है उसका भी उसमें शेयर नहीं है। तब ऐसे में क्या, ऐसे में कहां से आप सोच सकते हैं कि जो एग्रीकल्चर लैंड है उसे ओन करेंगी वुमेन्स? तो एक ये परेशानी है, है ना। तो ये पहले थी, लेकिन 2005 के द्वारा इसको ठीक करने का जो प्रयास है वह किया गया, ठीक है। 2005 के द्वारा इसको ठीक करने का जो प्रयास है वह किया गया। अब देखो कि रिसेंटली हम देखेंगे कि इस, अ, चेंज के बाद क्या किया गया, आर्टिकल 14, आपको इससे किससे कनेक्ट करके देखना है, आर्टिकल 14 से। देखो पॉलिटी में आपको, अ, कुछ भी पढ़ना है ना, सारी चीजें हमेशा कॉन्स्टिट्यूशन से कनेक्ट करो, आर्टिकल से कनेक्ट करो, उससे आप कनेक्ट करके लिख पाओगे। तो आर्टिकल 14 जो कि राइट टू इक्वालिटी की बात करता है, इसको प्रमोट करता है, है ना, राइट टू इक्वालिटी, और इसी को प्रमोट किया है Hindu Succession Amendment Act 2005 में, because of women have been treated equal, क्योंकि इसमें जो महिलाएं हैं, ठीक है, अगर हम वुमेन्स की बात करें, women have been treated equal to men, पुरुषों के समान जो अधिकार है वह दिया गया है ना, किसमें, संपत्ति में। तो हम देखेंगे कि डॉटर को भी इक्वल राइट होगा, और जो डॉटर है, ठीक है, डॉटर को भी क्या होगा, इक्वल राइट होगा प्रॉपर्टी का। डॉटर को इक्वली राइट होगा प्रॉपर्टी का, और इकोनॉमिक जो स्टेबिलिटी है उसमें भी सिक्योर, सुरक्षित रहेगी, सिक्योर इकोनॉमिक स्टेबिलिटी। अब देखेंगे कि ज्यादातर जो ये आर्थिक सुरक्षा है, हमारे समाज का जो ढांचा बना है बच्चों, हमारे समाज का जो फ्रेमवर्क बना है, इसमें ज्यादातर ये जो सुरक्षा है वह पुरुषों को दी गई है, है ना, वह पुरुषों को दी गई है। तो यहाँ पर महिलाओं के लिए ये सुरक्षा नहीं है कि उनके पास संपत्ति है, वह अपना आगे कुछ कर सकती है। हमारे यहाँ ये सुरक्षा, ये जो इकोनॉमिक सिक्योरिटी है, एक तरीके से जो स्टेबिलिटी है, स्थिरता है, ये समाज में किसको दी गई? बेटों को दी गई, पुरुषों को दी गई, महिलाओं को नहीं है, है ना। महिलाओं को ये जो सेफ्टी है वह नहीं है। तो यहाँ पर देखो ये जो 2005 का है, इसमें जो चेंज लाया गया और इसमें बेसिकली रिमूव कर दिया गया gender discriminatory provision Hindu succession act 1956 में। 1956 के एक्ट में ये जो राइट है, राइट टू प्रॉपर्टी वाला है ना, विरासत में जो संपत्ति मिली उसका अधिकार केवल पुत्र को था, तो है ना, केवल बेटे को था। तो ये एक तरह से जेंडर डिस्क्रिमिनेशन ही तो था, और क्या था, है ना, लिंग के आधार पर भेदभाव ही तो था। तो अब इसको खत्म किया गया 2005 के द्वारा और recently the law was change as per the new law, son, daughter and their mother get an equal share in the land and same law apply to all state and UTs of the country, है ना, कि अब जो डॉटर है, जो मदर है, उसको इक्वल जो राइट है वह मिलेगा, प्रॉपर्टी में शेयर मिलेगा और ये सभी जो राज्य है और जो यूटीज है उसमें लागू होगा। चलो आओ एक क्वेश्चन देखते हैं इससे संबंधित, Hindu succession amendment act. First statement कहता है the Hindu succession amendment act was introduced in September 2010। Second statement कहता है the main objective of the act was remove the discriminatory provision of Hindu succession act 1956। Third कहता है इस कानून के तहत the law benefit में Hindu women to get a share of land left by ancestors. इस कानून के तहत कई हिंदू महिलाओं को उनको पूर्वज के द्वारा छोड़ी गई जो भूमि है वह पाने में लाभान्वित होंगी। क्या आंसर होना चाहिए इसका? सेकंड जो है कि मुख्य उद्देश्य जो था डेफिनेटली 1956 में जो डिस्क्रिमिनेटरी एक तरह से प्रोविजन था उसको खत्म करना था, और थर्ड भी सही है, ठीक है। तो कई हिंदू जो महिलाएं हैं इस कानून के तहत वो इसमें लाभान्वित होंगी। तो एक और तीन जो है ये तो सही है। अब आपसे क्या, सॉरी, सेकंड एंड थर्ड आपका सही है। अब देखो इसमें से एलिमिनेट कर दो तो जो ऑप्शन नंबर सी है वह इसका सही आंसर है। फर्स्ट जो है वह इनकरेक्ट है। आप देख लेना कि ये जो है वह कब पेश हुआ था। तो बेसिकली जो इस तरह की चीजें उसको एज अ होमवर्क ले लिया करो। कई बच्चे कहते हैं मैम आपने होमवर्क नहीं दिया। जो भी इसमें ऐसे पॉइंट्स जो मैंने एक्स्ट्रा बताए, जैसे मैंने आपको दहेज को लेकर एक्स्ट्रा पॉइंट बताए, मैंने आपको सोशल जस्टिस बताया, तो आप क्या करो जाके सोशल जस्टिस वाला जो पोर्शन एक बार देख लो। देखो शुरुआत अगर बच्चों आपने की है तो शुरुआत में आपका एक दायित्व ये बनता है कि सबसे पहले आप क्या देखना है आपको, दो चीजें, एक तो सिलेबस, सिलेबस हमेशा आपकी टेबल पर होना चाहिए, है ना, आपकी टेबल पर हमेशा जो सिलेबस है वह रखो, हमेशा रखो, क्योंकि जब तक सिलेबस नहीं देखोगे ना चीजें पता नहीं चलेंगी। यहाँ पर मैंने सोशल जस्टिस की बात की, आपने जल्दी से देख लिया कि सोशल जस्टिस जो है उसमें कौन कौन सी इश्यूज है, है ना। तो इससे क्या होता है कि आपको चीजें जो है वह याद होने लगती है। फॉर एग्जाम्पल आपने कभी न्यूज़पेपर पढ़ा, आपको पता है कि आपको ये जो अमेंडमेंट एक्ट है वह पढ़ना था, अब लेटेस्ट कोई एक्ट आया, कोई प्रोविजन चेंज हुआ, आपने उस चीज को तुरंत क्लिक कर लिया कि अच्छा ये जो है ये मेरे सिलेबस में है। तो जब आप सिलेबस ओरिएंटेड जो स्टडी है वह करोगे, है ना, तो ये जो है इसी को हम सही दिशा बोलते हैं। स्मार्ट स्टडी बेसिकली क्या हो सकती है कि आप उन चीजों पे ज्यादा फोकस करें जिनका आपको कॉस्ट बेनिफिट ज्यादा है, है ना, जहां पर आप टाइम जो है वह दोगे और आपको उसका बेनिफिट भी मिलेगा। तो यहाँ पर आपको सिलेबस के जो टॉपिक्स है वो जरूर याद होने चाहिए। चलिए नेक्स्ट है, अब हम बात करेंगे Urban Administration की, ठीक है। चलो अच्छा देखो, जब हम एक सिटी की बात करेंगे, Urban Administration की हम बात करेंगे, Urban Administration, ठीक है, शहरी प्रशासन, मतलब अभी तो हम गांव की बात कर रहे थे, ठीक है, शहर में भी तो इस तरह की लोकल बॉडीज होगी जो काम कर रही होगी कुछ ना कुछ। तो अब बस हमें इसी शहरी प्रशासन की बात करनी है। देखो एक जो सिटी है, ऐसा तो है नहीं कि पूरी एक सिटी के लिए केवल एक स्कीम बन गई है ना। मान लीजिए सिटी बहुत बड़ी है और फिर आप उसके लिए हर एक एरिया, हर एक टाउन के लिए कैसे आप जो नियम है वह बनाएंगे, है ना। तो यहाँ पर ये तो एक प्रॉब्लम हो गई। तब हम देखेंगे बच्चों की शहरी प्रशासन, सबसे पहले तो ये देखो कि हम 74 अमेंडमेंट देख चुके हैं। तो जो 74 जो कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट था, 74 जो कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट था, ठीक है, इस अमेंडमेंट के द्वारा कॉन्स्टिट्यूशन में पार्ट 9 ए जोड़ा गया। और अगर हम अनुसूची की बात करें तो जो शेड्यूल है वह कौन सी, 12वीं अनुसूची जोड़ी गई थी, ट्वेल्थ, 12वीं अनुसूची जो है वह इसमें जोड़ी गई थी। साथ ही साथ आर्टिकल्स में आपको लास्ट बता चुकी हूं। तो पार्ट 9 ए जोड़ा और याद रखना इसमें 18 सब्जेक्ट्स जो है वह रख दिए गए थे और इन 18 सब्जेक्ट जो है वह कौन सॉल्व करेगा, जो Urban Administration होगा, जो शहरी प्रशासन होगा, उसके द्वारा इन सब्जेक्ट्स पर नियंत्रण, इन सब्जेक्ट्स पर जो लॉ है वह बनाया जाएगा, ठीक है। तो ये 74 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो कि 1993 में हुआ था, ये आपको याद रखना है, 74 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1994। क्लियर? देखो अब हमने क्या किया कि एक शहर को ठीक तरह से चलाने के लिए हमने उसे डिवाइड कर लिया वार्ड में, ठीक है। हमने क्या किया, एक जो सिटी है जो कि काफी बड़ी है, हमने इसको और भी सब डिवाइड कैसे कर लिया, वार्ड में डिवाइड कर लिया। आपने वार्ड सुने थे?
ठीक है, तो यहाँ से वार्ड ए है, वार्ड बी है, वार्ड सी है, तो इस तरीके से आपने जो वार्ड है उसमें डिवाइड कर लिया। ठीक है, तो बेसिकली देखो कि मान लीजिए एक जगह पर किसी एक वार्ड में मेन काम क्या होगा, सिटी में जैसे हम देखेंगे कि मेन काम क्या हो सकता है, हो सकता है कि भाई स्ट्रीट लाइटिंग का काम हो, ठीक है, क्लीन सिटी, सफाई, गार्बेज कलेक्शन, ठीक है, गार्बेज कलेक्शन की हम बात करें तो ये सारे जो काम है वह किसके होंगे, एक तरह से शहरी प्रशासन के, है ना। तो ये सारे जो काम है वह शहर में किए जाएंगे। हम देखेंगे बच्चों कि एक सिटी को डिवाइड किया गया डिफरेंट वार्ड में, वार्ड काउंसलर्स जो है इसको इलेक्ट किया गया वहां के लोगों के द्वारा। ठीक है, जैसे हम पंचों को इलेक्ट कर रहे थे, याद करो पंचायत, पंचायत में हमने देखा था कि जो ग्राम पंचायत उसमें एक सरपंच होगा और फिर बाकी पंच होंगे, है ना, तो पंच सरपंच। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि मेयर होगा, वार्ड होगा। तो यहाँ पर देखो बच्चों, चूंकि सब जो शहर है क्या वो एक जैसे है? अरे भाई कहीं मेट्रो सिटीज हैं, मेट्रो सिटी जिसकी मिलियन पॉपुलेशन है, है ना। और अगर हम बात करें कुछ छोटे शहर हो सकता है उसकी जनसंख्या जो है, उसकी जो पॉपुलेशन है वह टेन थाउजेंड हो, ट्वेंटी थाउजेंड हो, तब ऐसे में क्या सभी के लिए एक ऐसा एडमिनिस्ट्रेशन का कोई तरीका हो सकता है कि सब पर जो सेम रूल है वह इम्प्लीमेंट किया जा सके? नहीं, है ना, ऐसा नहीं होता। और इसलिए हम देखेंगे, अब ये थोड़ा सा एडवांस है, है ना, ये आपके एनसीईआरटी इंफॉर्मेशन है, ये मैं आपको बता देती हूँ कि हमने क्या किया है, लगभग सात आठ ऐसे अलग अलग टर्म्स बना लिए। जैसे कि हम बड़े शहरों की बात करेंगे तो वहां पर अलग तरह का, वहां पे हम नगर निगम होगा, है ना। फिर हम जब नगर परिषद या पालिका की बात करेंगे वो तुलनात्मक रूप से थोड़े से छोटे शहरों में हो जाएगा। तो इस तरीके से हम देखेंगे कि शहर का प्रशासन अलग अलग तरीके से चलाया जा रहा है। ठीक है, चलो तो सबसे फर्स्ट हम बात करेंगे किसकी, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की, Urban administration. ठीक है, इसमें आप देखेंगे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, ठीक है, नगर निगम जिसको हम कहते हैं। शहरी प्रशासन को ज्यादातर नगर निगम ही कह दिया जाता है। ज्यादातर लोग समझते हैं सभी जगह नगर निगम होता है, नहीं भाई, है ना। तो नगर निगम जैसे कि ये होगा बड़े शहरों के लिए, ठीक है, जो आपकी बड़ी सिटीज है पॉपुलेशन वाइज, एरिया वाइज, तो यहाँ पर जो बिग सिटीज है उसके लिए फॉर एग्जाम्पल हम दिल्ली की बात कर लें, है ना, तो दिल्ली कॉर्पोरेशन है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है, तो यहाँ पर दिल्ली है, मुंबई है, है ना। तो यहाँ पर स्ट्रीट लाइटिंग, गार्बेज कलेक्शन, साफ सफाई, ये सारे काम जो है वह किसके, कौन करवाएगा, नगर निगम करवाएगा। ठीक है, पानी की व्यवस्था करना, तो ये सारे काम होंगे। याद रखना बच्चों कि यहाँ पर जो ये वार्ड है, है ना, हमने देख लिया कि ये जो वार्ड है ये डायरेक्ट इलेक्टेड किए जा रहे हैं लोगों के द्वारा, लोगों के द्वारा इनका डायरेक्ट जो चुनाव है एडल्ट फ्रेंचाइजीज के आधार पर हो रहा है, है ना, और ये फाइव ईयर के लिए चुने जा रहे हैं। वार्ड मेंबर कितने समय के लिए चुने जा रहे हैं, फाइव ईयर के लिए। ठीक है, तो देखो यहाँ पर बच्चों हम देखेंगे कि जो वार्ड काउंसलर्स की जो कमेटीज बनेंगे, ये देखेंगे कि क्या क्या इश्यूज है जो कि हमें सॉल्व करने हैं, है ना। तो उसके लिए जो मुद्दे हैं वह उठाएंगे और इसको इंप्लीमेंट कराने का काम किसका होगा, कमिश्नर, जो आयुक्त होंगे, है ना, जो कि सरकार के द्वारा नियुक्त होंगे, वो इलेक्टेड नहीं होते। सो, यहाँ पर देखो ये हमने देखा बिग सिटीज। अब सेकंड है म्युनिसिपल काउंसिल, आपने सुना होगा, इसको कई नामों से जाना जाता है, जैसे कहीं पर नगर पालिका कह दिया, ठीक है, कहीं पर नगर बोर्ड कह दिया, कहीं पर नगर पालिका कह दिया, नगर बोर्ड कह दिया, नगर परिषद कह दिया, ठीक है, नगर परिषद कह दिया। तो इस तरह से कई इसके जो नाम है वह होते हैं, ठीक है। तो ये तुलनात्मक रूप से कहाँ होगा, जो इससे छोटी सिटीज होंगी, स्मॉल जो सिटी है, ठीक है, उसमें होगा। थर्ड हम देखेंगे एक होता है notify area committee, notify area committee, ठीक है। अब देखो ये जो इसे हिंदी में भी लिख लो, अधिसूचित क्षेत्र समिति है ना, अधिसूचित क्षेत्र समिति एनएसी। तो ये कहाँ के लिए होगा, जब बिग सिटीज के लिए म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन हो गया, छोटे शहरों के लिए काउंसिल हो गया, नगर पालिका बोर्ड या परिषद हो गया, तब नोटिफाई एरिया किसके लिए होगा, ऐसे जो कस्बे जो बहुत तेजी से विकसित हो रहे हैं। अभी शहरों की जो सूची है, लिस्ट, उसमें शामिल नहीं है, लेकिन आप देखेंगे अब वो गांव भी नहीं रह गए, है ना। तो यहाँ पर नोटिफाई एरिया कमेटी मतलब उन्हें अधिसूचित कर दिया गया है, जो बहुत तेजी से कस्बे विकसित हो रहे हैं, अब शहरों की तरफ आने वाले हैं, वो शहर बनने वाले बेसिकली बने नहीं है, है ना। तो यहाँ पर एक बात जो आपको याद रखना है कि नोटिफाई एरिया कमेटी के जो मेंबर्स होंगे, है ना, यहाँ पे लोगों के द्वारा नहीं चुने जाएंगे, इसके जो मेंबर्स है, ठीक है, वो सभी राज्य सरकार, स्टेट गवर्नमेंट जो है इसको नॉमिनेट करेगी। नोटिफाई एरिया कमेटी के जो मेंबर्स होंगे उसको स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा मनोनीत किया जाएगा, ठीक है, चुना जाएगा, मनोनीत किया जाएगा, लोग उसे इलेक्ट नहीं कर रहे हैं। तो ये हमने नोटिफाई एरिया कमेटी की बात कर ली, ठीक है, कॉर्पोरेशन होगा, काउंसिल हो गया, नोटिफाई एरिया कमेटी हो गया। अब हम देखते हैं town area committee, town area committee. तो बेसिकली देखो टाउन एरिया कमेटी को बहुत कम अधिकार प्राप्त होते हैं किसी भी एक शहर के प्रशासन के लिए। तो यहाँ पर छोटे शहर है ना, जैसे इससे भी ज्यादा हम देखेंगे कि छोटे शहर जो होंगे उसमें टाउन एरिया कमेटीज होंगी। फिर देखो टाउनशिप, एक आपने टाउनशिप भी सुना होगा। टाउनशिप फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए जमशेदपुर टाटा, जमशेदपुर जो प्लांट है, है ना, वहां पे एक प्लांट लगा, स्टील प्लांट लगा, या फिर कहीं कोई और प्लांट लग गया। तो बच्चों उस प्लांट के आसपास का जो एरिया है, फॉर एग्जाम्पल वो जो प्लांट लगा था, वो जो संयंत्र लगा, लगा था, उसके आसपास लोग रहने लगे, मजदूर और बाकी सब लोग। तो यहाँ पर क्या होगा, एक टाउनशिप का निर्माण हो जाएगा। और याद रखना कि इस टाउनशिप में बेसिकली क्या होगा, क्या यहाँ पर लोगों के द्वारा चुने हुए लोग होंगे, लोगों के द्वारा इलेक्टेड होंगे, या फिर ब्यूरोक्रेसी का बेसिकली यहाँ पर जो एक्सपेंड है वह किया जाएगा। तो जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, है ना, वो इस टाउनशिप को देखेंगे। तो बेसिकली इसको ब्यूरोक्रेसी का विस्तार कहा जाएगा। यहाँ पर अलग से जो लोग हैं उनको सदस्यों के बीच में से नहीं चुना जाएगा, ठीक है। नौकरशाही का बेसिकली विस्तार है। अगर किसी संयंत्र या प्लांट के पास पास जो लोग हैं वह रहना शुरू कर देते हैं और एक टाउनशिप का निर्माण हो जाता है। अब देखो एक और आपने सुना होगा port trust. Port trust for example हम देखें कि जैसे कि मुंबई बंदरगाह है, ठीक है, पोर्ट है, या फिर इसके अलावा कोची की बात करें, कलकत्ता की बात करें, तो यहाँ का जो मैनेजमेंट है, यहाँ का जो रखरखाव है, मेंटेनेंस है, वह कौन करेगा? तो इसके लिए एक वहां पे पोर्ट ट्रस्ट जो है वह बना दिया जाता है, ठीक है। एक और होता है special purpose agency. For example नगर पालिका ने, नगर निगम ने किसी एक कार्य के लिए इस स्पेशल एजेंसी को बनाया, स्पेशल पर्पस एजेंसी, ठीक है। तो और जैसे ही आपका काम खत्म हुआ आपने इस एजेंसी को खत्म कर दिया, तो यहाँ पर ये स्पेशल पर्पस एजेंसी हो गया। अब देखो मेंस के अकॉर्डिंगली मैं आपको बता देती हूँ बच्चों कि मेंस के अकॉर्डिंगली जैसे मान लीजिए क्वेश्चन पूछा गया अगर यहाँ से सिटी एक शहर के प्रशासन से, तो ये पूछा जा सकता है कि वर्तमान में इनके सामने प्रॉब्लम्स क्या आ रही है, चैलेंजेस क्या आ रहे हैं। तो चैलेंजेस देख लो, जैसे कि फंड का चैलेंज है। कभी भी सोचो ना मेंस के लिए, मेंस के लिए हमेशा ओवरऑल देखा करो कि अगर आपका हम Urban Administration पढ़ रहे हैं तो इसकी अभी प्रॉब्लम्स क्या है, है ना, रिसेंटली। तो हम देखेंगे कि इसके जो चैलेंजेस हैं मेंस के अकॉर्डिंगली देख लो। मुख्य परीक्षा के लिए मेंस के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, चैलेंजेस। तो इनके सामने क्या चैलेंजेस है उसको लिखना, ये आपका होमवर्क हो गया। 50 वर्ड्स में लिखना, ज्यादा नहीं है ना। मैं कुछ आइडियाज आपको दे देती हूँ। फॉर एग्जाम्पल फंड की कमी है, है ना, रेवेन्यू, अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये है कि आप शहर तो बना रहे हैं लेकिन वो कैसे है, अनप्लान्ड है। और जब अनप्लान्ड होंगे तब ऐसे में क्या होगा ना, तो आप वहां पे प्रॉपर क्लीन जो साफ सफाई की व्यवस्था है वह कर पाओगे, है ना, क्लीन सिटी नहीं हो सकती। प्लस आप ठीक तरीके से वहां का जो मेंटेनेंस है वह नहीं कर पा रहे, आप उस, उस अकॉर्डिंगली इंफ्रा बिल्ड नहीं कर पा रहे, उस अकॉर्डिंगली जो पार्क है बाकी सारी चीजें हैं वो सारी चीजें भी नहीं है, है ना। तो यहाँ पर क्या है, हम देखेंगे कि प्रॉपर अगर आपने अर्बनाइजेशन नहीं किया है, यूएन की रिपोर्ट कहती है कि 2050 तक, यूएन की रिपोर्ट कहती है, है ना, कि 2050 तक, 2050 तक 50% ऑल ओवर द वर्ल्ड जो अर्बनाइजेशन है वह हो जाएगा। लेकिन इसमें एक सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम आएगी वह अनप्लान्ड की हो गई कि शहर तो आपने बना लिए लेकिन वह कैसे अनियोजित है, है ना, शहर आपने बना लिए लेकिन वो कैसे है, अनप्लान्ड है। अब देखो बच्चों, ऐसे में हम एक इंडेक्स की बात करेंगे। तो ये आपने देख लिया, मैं साइड हो रही हूँ, प्लीज स्क्रीनशॉट ले लो। वैसे साथ साथ में जो नोट्स है वह बनाते चलो, साथ साथ में नोट्स बनाओगे तो ज्यादा सीखोगे। चलो ठीक है, तो हमने यहाँ पर अर्बन की बात कर ली। आ, कुछ और बाकी बातें लिखी हुई है, आप पीडीएफ में पढ़ सकते हैं बच्चों। चलो एक करंट अफेयर देख लेते हैं, ease of living and municipal performance index. ठीक है, तो बेसिकली किसी पर्टिकुलर जो सिटी है उसका एक लाइवेबिलिटी की अगर हम बात करें, किस तरीके से लोग जो है वहां जी रहे हैं, उनका जो जीवन है, उनकी जो लाइफ क्वालिटी है वह क्या है, इन सभी चीजों को मेजर किया जाएगा। और इसमें इंडिया की जो बिग, अगर हम बेस्ट सिटीज की बात करें, ठीक है, लास्ट ईयर का आप इंडेक्स देखेंगे तो उसमें बेंगलोर जो है वह रैंक सिटी में बड़े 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 शहरों में बेंगलोर जो है वह टॉप पर था। ठीक है, दिल्ली जो देखो देखो थर्टीन तेरवा तेरवा स्थान था, है ना। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि किस तरीके से जो अगर हम टॉप बिग सिटीज में बात करें तो बेंगलोर है, पुणे है, अहमदाबाद है, चेन्नई, सूरत, ये टॉप फाइव है। और वैसे अगर हम स्मॉल सिटीज की बात करें तो शिमला है, भुवनेश्वर है, सिलवासा है, काकीनाडा है, सलीम है ना, ये सारे जो है वह कैसे है, स्मॉल सिटीज में फाइव टॉप पर है। तो यहाँ पर ये इस तरीके से जो एक ease of living and municipal performance index है, और ये देखा जाता है इसमें कि किसी भी सिटी को कितने सिस्टमेटिकली तरीके से वो चला रहे हैं, कितने सिस्टमेटिकली आप वहां के जो लोग हैं उसको जो फैसिलिटीज है वह प्रोवाइड कर रहे हो, चाहे वह इंफ्रास्ट्रक्चर की हो, चाहे वह एजुकेशन की हो, चाहे वह हेल्थ की हो, है ना। तो इन सभी चीजों की व्यवस्था किस तरीके से जो पर्टिकुलर जो शहर है वह कर रहा है, इन सभी चीजों के लिए ease of living and municipal performance index ministry of housing and urban affairs के द्वारा, ministry of housing and urban affairs, आवास और शहरी कार्य मंत्रालय के द्वारा जारी किया जाता है। इसमें पांच जो चार पांच चीजें हैं वह देखी जाती है, जैसे कि वहां का फाइनेंस कैसा है, ठीक है, वहां का वित्त व्यवस्था कैसी है, वहां की पॉलिसीज कैसी है, नीतियां कैसी बन रही हैं, वहां पर टेक्नोलॉजी कैसी है, वहां पर गवर्नेंस शासन व्यवस्था जो है वह कैसी है। तो यहाँ पर ये हम देखेंगे कि पांच ऐसे पॉइंट्स हैं जिसके आधार पर इस ये पैरामीटर्स के आधार पर इस इंडेक्स को निकाला जाता है। ठीक है, अच्छा एक बात और सुनो बच्चों, जैसे कि हम यहाँ पर चैलेंजेस मैंने आपको बताए कि इनके जो चैलेंजेस है वह क्या है, ये चैलेंजेस आप बताएं, ठीक है, ये आपके मेंस का पार्ट हो गए। इसके अलावा आप 50 वर्ड्स लिखेंगे अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन पर, अनियोजित शहरीकरण। और आप देखोगे ये जो आ, अगर हम शहरीकरण की बात कर ले तो ये आपके सिलेबस में भी पॉइंट दिया हुआ है, ठीक है, अर्बनाइजेशन। तो देखो चैलेंजेस आपके मेंस का हिस्सा हो गए। इसके अलावा इन चैलेंजेस को हटाने के लिए, इन चैलेंजेस को दूर करने के लिए सरकार क्या उपाय कर रही है, तो यहाँ पर आप गवर्नमेंट जो स्कीम्स है इसको लिख दें, तो बस आपका मेंस का एक अच्छा आंसर तैयार हो जाता है। ठीक है, गवर्नमेंट की स्कीम्स जैसे कि हम स्मार्ट सिटी की बात करें, है ना। आप स्मार्ट सिटी जो मिशन है इसको याद रख सकते हैं, जो एक क्लीन सिटी है, क्लीन सिटी वाला मिशन है ना, क्लीन सिटी और जी ये जो इंडेक्स वाली इंडेक्स वाला है इसको भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर ये सारी चीजें, अमृत जो योजना है, तो ये सारी योजनाएं गवर्नमेंट की स्कीम्स है कि किस तरीके से जो एक सिटी है उसके एक तरह से क्वालिटी जो है, गुणवत्ता जो है लोगों के रहने की, उसको अच्छा बनाया जाए, ठीक है। तो यहाँ पर ये था आपका Ease of Living and Municipal Performance Index, किसका, आवास और शहरी कार्य मंत्रालय का। चलो अब देखते हैं कि एक next question, the municipal corporation earn money in the form of different taxes. अच्छा ये बताओ कि जैसे कि हम बात करें, चाहे हम पंचायतों की बात करें या फिर हम बात करें शहरी विकास की, शहरी में जो भी नगर पालिका नगर निगम है, अगर इन्हें अपना काम करना है तो इनके पास पैसा तो होना चाहिए। इनके पास ये जो फंड है, ये जो पैसा है वह कहाँ से आएगा, क्या इनके टैक्स के सोर्सेज होंगे? तो क्या house tax, education tax, hotel tax, है ना, मूवी टैक्स, ये सारे जो टैक्सेस है, क्या इसे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन जो है वह एज अ फंड यूज कर सकती है? क्या इसे house tax, education, hotel, movie, क्या ये सारे टैक्स जो है, डेफिनेटली है ना, ये सभी जो टैक्स है ये इसके फंड के सोर्स होंगे। ये सभी जो टैक्स हैं वह म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के पैसे को इकट्ठा करने के, आपको अगर साफ सफाई करानी है, व्यवस्थाएं करानी है, तब डेफिनेटली आपको सोर्स की जरूरत होगी, फंड की जरूरत होगी। अब देखो मेंस का एक क्वेश्चन जो कि आप लिखने की कोशिश करेंगे, need to focus on new approach to urban planning and effective governance. Mains का क्वेश्चन है, शहरी नियोजन और प्रभावी शासन के नए दृष्टिकोण पर ध्यान केंद्रित करना समय की आवश्यकता है। तो एक नया अप्रोच जो है वह आखिर क्या हो, ठीक है, शहरी नियोजन और प्रभावी शासन का क्या एक नया तरीका हो सकता है। अब देखो आप इसको पहले तो बता दें कि भाई अगर हम शहरी नियोजन की बात करें, ठीक है, अगर हम अर्बन प्लानिंग की बात करें तो देखो अर्बन प्लानिंग का मतलब क्या है, तो आपने स्टार्टिंग में थोड़ा सा एक इंट्रो दे दिया कि अर्बन प्लानिंग का ये मतलब है, ठीक है। इसके बाद हम ये देखें कि अगर आपको एक ठीक तरीके से जो शासन व्यवस्था चलानी है तो उसके लिए आप क्या नए अप्रोच जो है वह यूज कर सकते हैं। हंड्रेड हंड्रेड वर्ड्स में लिखने की कोशिश करना, ठीक है, हंड्रेड टू हंड्रेड जितना आप लिख पाओ। तो शुरुआत करो। देखो ये मत सोचो कि मैं आज जो आंसर लिखूंगा या लिखूंगी वो मेरा बेस्ट होगा, ये कभी मत सोचो। जब आप कम से कम हंड्रेड आंसर राइटिंग कर चुके होंगे उसके बाद आप देखोगे कि आपने जो एक सौ एकवां जो क्वेश्चन लिखा है, आंसर लिखा, वो बहुत अच्छा है। तो बच्चों ये चीज प्रैक्टिस से आएगी, ओवरनाइट नहीं आएगी, है ना। तो देखो शहरी नियोजन क्या है, इसको बिल्कुल छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट जो है आप सीखने की कोशिश करें। अब आप सोचेंगे कि आपको ये मैटर कहाँ से मिलेगा, इसकी डेफिनेशन कहाँ से मिलेगी, अपने शब्दों में लिखो। अपने शब्द कैसे आएंगे जब तक आप जानते नहीं उसको, बुक में सर्च करो, सबसे अच्छा गूगल बाबा जिंदाबाद है ना, गूगल पर सर्च करो कि इसका मतलब क्या है, एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन अपने अकॉर्डिंगली लिखो, अपने शब्दों में लिखो, समझ आए, है ना, सरल शब्दों में लिखने की कोशिश करो, तो आप हंड्रेड वर्ड्स में इसको लिखने की कोशिश करना। और इसके अलावा देखो आप इस पे इंडेक्स की बात कर सकते हो कि भाई गवर्नमेंट जो है इसके लिए ये प्रयास कर रही है कि एक जो इंडेक्स है ये निकाला जाता है, है ना। आप ये वाला म्युनिसिपल जो इंडेक्स है लाइवेबिलिटी वाला इसको लिख दे। गवर्नमेंट जो है इसके लिए क्या स्कीम लेकर आ रही है, तो स्मार्ट सिटी मिशन। तो जब कभी मेंस आंसर राइटिंग करो तो ये नहीं कि उसको केवल आपने एक पक्ष लिख दिया कि पूरे में केवल अर्बन प्लानिंग समझा दी। अरे भाई केवल अर्बन प्लानिंग नहीं है, एक न्यू अप्रोच की बात हो रही है, तो वो न्यू अप्रोच क्या होगी, नया दृष्टिकोण क्या होगा कि अब जो है वह प्लानिंग में आपको एयर क्वालिटी भी ध्यान रखनी है, है ना, कि ज्यादा पोल्यूशन ना हो, मतलब शहर से जो दूर है वह इस तरह की इंडस्ट्री लगाई जाए। तो ये भी तो एक नए नए अप्रोच हो गई ना कि अब जब आप सिटी बनाए, अब जब आप पूरा प्रॉपर प्लानिंग करें तो आप इन सब बातों का ध्यान रखें, ठीक है। तो यहाँ पर देखो बच्चों इंडेक्स है, गवर्नमेंट स्कीम्स, ये सारी चीजें आप इसमें लिखो, ठीक है। अब देखो मैं आपको एक बार और बता देती हूँ। So local government and administration है ना, इसमें rural and urban administration administration इसमें बहुत ज्यादा चीजें नहीं थी, बस इसमें हमें यही पढ़ना था, है ना। एक शॉर्ट सा परिचय आपका हो गया। आगे हम Local गवर्नेंस को बहुत विस्तार से पढ़ने वाले हैं, जो अपकमिंग आप देखेंगे कि आपका नाइन में, क्लास इलेवन में, ट्वेल्व में आपको ये मिलेगा, है ना, पंचायतें और ये सब आपको तीन, अभी नेक्स्ट आपको दो बार और पढ़ना होगा ये वाला जो टॉपिक है। तो इसमें आप देखेंगे कि अभी आपने केवल टेन परसेंट ही किया है और बाकी आपका नाइन्टी परसेंट अभी बचा हुआ है, क्योंकि अभी आप शुरुआत कर रहे हैं तो बेसिक में एकदम बस छोटी चीज है, बिल्कुल जो स्मॉल कॉन्सेप्ट है, ताकि आप चीजों को ज्यादा सीख सकें, आपको बोझिल ना लगे। तो हमने डाइवर्सिटी को समझा, हमने गवर्नमेंट को समझा, हमने Local Government एंड Administration को समझा, ठीक है। अब देखो लाइवलीहुड की अगर हम बात करें, मैं थोड़ी सी चर्चा इस पे करती हूँ, ठीक है। अगर हम लाइवलीहुड की बात करें, ये social and political life part one है आपका, ठीक है। अब इसमें देखो, इसमें आप देखेंगे कि आपकी जो यूनिट फाइव है वह लाइवलीहुड की है, ठीक है। और ये आपके, मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि कुछ बच्चे कमेंट कर सकते हैं कि मैम आपने नेक्स्ट चैप्टर्स जो है वह नहीं बताए। मैं बता दूं बच्चों, इसमें केवल कहानियां लिखी हुई हैं, वो कहानियां हमारे किसी काम की नहीं है, ठीक है। ये कहानियां हमारे किसी काम की नहीं है। हम देखेंगे कि जब गांव में इंसान है तो वो क्या करेगा, उद्योग लगाएगा, क्या करेगा वह, विनिर्माण, कोई मैन्युफैक्चरिंग का काम कर रहा है, या फिर ज्यादातर अगर rural एरिया है तो फिर वह कृषि कर रहा है, एग्रीकल्चर कर रहा है, बस इतना जानना है, ठीक है। अर्बन्स की अगर हम बात करें कि जो अर्बन लाइवलीहुड है, शहर में लोग किस तरीके से जीते हैं, तो हम देखेंगे कि वहां पर फैक्ट्रीज होंगी, है ना। इसमें पूरी कहानी लिखी हुई है एक कि कैसे एक जो गांव से कपास लेकर आया और दूसरे ने बनाया है, कहाँ से टी शर्ट तैयार हुई है, वो सारी चीजें हमारे काम की नहीं है, आगे हम पढ़ लेंगे उसको। तो बस यही दो तीन बातें इसमें हैं, कहानियां है बेसिकली। तो आपका ये कंप्लीट हो गया, है ना, इतना ही हमें पढ़ना था। तो बेसिकली स्मार्ट स्टडी कर लो, नोट्स जरूर बनाओ। अब देखो चूंकि एक पोर्शन आपका कंप्लीट हो गया, ठीक है।
मैंने आपको बताया था कि टोटल अगर हम सिक्स से ट्वेल्व तक देखें तो आपके पॉलिटी के total number of chapter I think seventy five के आसपास हैं। लेकिन मैंने आपसे कहा था कि ये हम कोशिश करेंगे कि आपकी रिवीजन और टेस्ट मिला के लगभग फिफ्टी फाइव या सिक्सटी क्लासेस में ये खत्म हो जाए, क्योंकि काफी बच्चों के दिमाग में ये रहता है कि कितने आप क्लास में जो है इसको फिनिश करेंगे, है ना। तो क्लास लगभग हमारी 55 या 60 क्लास के आसपास होना चाहिए। इसमें हम पीवाईक्यूज भी देख लेंगे, इसमें हम आ, कुछ मेंस आंसर राइटिंग भी कर लेंगे, कुछ करंट अफेयर भी जान लेंगे पॉलिटी का, ठीक है। तो ये 50 टू 60 क्लासेस में ये आपका पूरा खत्म हो जाएगा। अच्छा, और मुझे क्या बताना था, हाँ रिवीजन के लिए, रिवीजन तो याद रखना कि जब हमारा अभी सिक्स था, सिक्स में बहुत ज्यादा चैप्टर्स नहीं है, बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट नहीं है, तो हम देख लेंगे सिक्स, सेवन और एट, इसका रिवीजन हम एक साथ कर लेंगे, या फिर जब आपका सेवन खत्म हो जाएगा तो सिक्स और सेवन का जो रिवीजन और टेस्ट है वह एक साथ कर लेंगे और ये आपका लाइव हो जाएगा, ठीक है। रिवीजन जो क्लासेस है वह लाइव कर लेंगे तो आपका एक इंटरेक्शन रहेगा, आपको अगर कोई डाउट है आप उसको भी पूछ पाएंगे, ठीक है। आपको अगर कोई डाउट है आप पूछ पाएंगे। और जो मैंने मेंस के आपको आंसर राइटिंग करने के लिए दिए हैं, जिन बच्चों के अच्छे आंसर्स होंगे उनको मैं दिखाऊंगी भी आप सभी को, ठीक है। तो आपको ये भी रहेगा कि चलो हमारे भी जो आंसर्स हैं वे दिखाए जाते हैं, आप सभी के जो आंसर जो कमेंट्स है बच्चों में टीम भी देखती है और सभी टीचर्स जो है वह पर्सनली खुद भी देखते हैं, ठीक है। तो आपको अगर कोई प्रॉब्लम है, आपको इस कॉन्सेप्ट में कोई प्रॉब्लम है, प्लीज आप कमेंट करें। नेक्स्ट जब आपका रिवीजन होगा, डाउट सेशन होगा, हम आपके कमेंट को जरूर कंसीडर करेंगे, सॉल्व किया जाएगा। So please diversity, government, local government, administration, livelihood, किसी भी तरह की अगर आपको कोई प्रॉब्लम है किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक में, सो आप कमेंट कीजिए, डाउट सेशन में हम फिर से उसको समझ लेंगे, ठीक है। क्लियर है इतना? तो अब नेक्स्ट क्लास आपको किसकी मिलने वाली है? क्लास सेवन। नेक्स्ट क्लास आपको मिलने वाली है क्लास सेवन, इक्वालिटी, समानता की बात करेंगे और आर्टिकल 14 की बात करेंगे, समझेंगे upsc ने भी किस तरह से क्वेश्चंस जो है वह पूछे हुए हैं, ठीक है। तो चलिए, thank you, thank you very much, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में।